हेलो फ्रेंड्स माइनेमिस काजल और आप सभी क्या स्वावत है मेरे चैनल पर और आज हम डिस्कूस करेंगे यूपी पुलिस रिलेटेड कुछ महत्वपूर बाते जैसे कि आपको पता होगा कि बहुत ज्यादा दिन से कभी कुछ लोग करें कि रिजल्ट आ गया है कभी कु यूवर्स हैं जिनका कमेश था कि रिजल्ट आ गया है लेकिन अभी यूपी पुलिस का जो 49,000 का रिजल्ट था वो अभी घोसित नहीं हुआ है इस आर्टिकल में दिखाया गया है कि कब आपका रिजल्ट डिकलेड हो जाएगा ठीक है जैसे कि आप यहां देख सकते हो कि तो जैसे कि आप यहां देख सकते हो कि दरोवा से रिलेटेड एक न्यूज दिया गया है इसी में जो पुलिस का रिजल्ट है 49,568 पदों का इस भरती से रिलेटेड कुछ सम्मंदित बाते इसमें बताया गया है तो चलिए हम देख लेते हैं ठीक है जो आपके लिए जरू उननिस को कराए गयी थी यह तो आपको पता ही है और लिखित परिच्छा का परडाम भी अक्टूबर में घोसित कर दिया जाएगा तो यहां आप देख सकते हो कि साफ साफ लिखा गया है कि अक्टूबर महीने में आपका रिजल्ट घोसित किया जाएगा और अभी आपका गोसित नहीं हुआ है क्योंकि बहुत सारे आपने यूटूबर्स चैनल को देखे होंगे कि वह कह रहे है कि जल्ट हो गया है आप यहां से चिक कर सकते हो बट अभी जल्ट हुआ ही नहीं है तो हम चिक कहा से कर सकते हो यहां साफ सब लिखा गया है कि अक्टूबर मन्त में आपका रिजल्ट गोसित किया जाएगा तो आपको अभी से टेंसल देने की जरूरत नहीं है जैसे ओफीसेल नोटिफिकेशन पर जारी किया जाएगा हम आपको इन्फो जरूर करेंगे ठेक है तो हम आपको यह नियूज हिंदूस्तान से रियल हंडर परसंट रियल नियू तो अभी तो इससे कोई मतलब नहीं है अभी जो लिखित पर इच्छा हुआ है उसका तो रिजल्ट आही नहीं रहा है तो यह बे मतलब का आवेदन निकालते रहते हैं और पैसा ले लेते हैं और उसके बाद कोई भी रिस्पोंस इंका नहीं होता है तो आपको टेंसल देन तो चैनल को सुप्राइब कर सकते हो थबते के लिए थैंक्स पर वोजिंग टेक केर एंड सीव अगें